ये कार्यक्रियम सत्य घटनाओं से प्रेरित हैं, चिनके साथ ये घटनाए घटी, उनकी वास्तविक्ता उनी तक सिमित हैं। भूत, प्रेतों और आसामान्य विश्यों के होने पर चैनल कोई दावा नहीं करता और ना ही प्रोत्साहन करता है। अत्पूत, आविश्वश्निय और आकलबनिय सच्ची घटनाओं पर आधारित कहनों सुनने के में चुड़े रहे हैं, भूत पास्ता के साथ। जल्दी चलो, अमीद बेटा, नहीं तो अनर्थ हो जाएगा, ये दुष्ट आत्माएं मार डालेंगी उसे, जल्दी चलो, लेकिन काका, समझ नहीं आ रहा, जब अन्याय ठाकुर सुमेश्वर सिंग का, तो सजा राहुल को क्यों, और ये सभी लोगों के खून के प्यासे क बेटा, इतना कहकर, रामदयाल सोच में पढ़ गया, बताओ, बताओ, रामदयाल काका, सच्चा ही बताओ इससे, पीछे खड़ा, चरसी सूरज बोला, बेटा सूरज तुम, हाँ बुढे, बतादे अपनी कर्तूते, उन दिनों क्या चल रहा था हवेली में, बतादे बे, बेटा, वो, मैं, बतानी वाला था, राम, रामदयाल की जीव लड़ खड़ा उठी, क्या बताएगा, कब बताएगा, जल्दी बोल, बेबुढे, सूरज ने गुस्से में कहा, बिटा, उन दिनों अकाल की मारा मारी थी, खेत खलीहान में अनाजना था, चारी की कमी से गाय भैं सब मर रहे थे, लोग दाने दाने को महताज रहने लगे, भूक से कईयों की जाने जा चुकी थी, रोज पहाडी के पार इन लाशों को जलाया जाता था, जिससे जंगल में लकडियां कम पढ़ने लगी, और पहाडी के पार लाशों का धेर लग चुका था, पूरा गाउं सरती लाशों की दुरगंध से भर उठा था, जीना मुश्किल हो गया था, सरकार से भी कुछ खास मदद नहीं मिल पा रही थी, फिर क्या हुआ काका? फिर एक दिन, जब गा अरके जानवर के आने के आशंका नहीं थी, ठाकूर के आदमी पूरा जंगल चान कर खोई लाशों की तलाश करने लगे, रात में लाशों के आसपास पहरा देने लगे, फिर एक रोज उन्होंने देखा, कुछ लोग लाशें चुरा कर घने जंगल की ओर जा रहे हैं, लोगों को लेकर उस घने जंगल की ओर बढ़ चला, वहाँ पहुंच कर उन नर्भक्षी लोगों पर उन्होंने धावा बोल दिया, कईयों को गोली मार दी गई, और बाकी डरे से हमें नर्भक्षी लोगों को बंधक बना लिया, कहां से आयो तुम लोग? ठाकूर ने कहा, काफी देर तक नर्भक्षी एक दूसरे का मुह ताकते रहे, लेकिन फिर उनका सरदार बोला, हम आदिम जाती से हैं, लाशे खा कर अपना जीवन चलाते हैं, हमारे तोर तोरी के आम लोगों से अलोग है, इसलिए हम घने जंगलों में रहते हैं, कोसो दूर से सोड़ती ला हेवान, हम सद्यों से ऐसे ही जीते आए हैं, हमने कभी अपनी भूक मिटाने के लिए होत्या नहीं की, जो मर गया उसी के मास से हम गुजारा करते हैं, लेकिन खून तो तुम चूस रहे हो, इन भोले भाले लोगों का, क्या कहा, जुबान खीच लूँगा तुमारी, गलत क जा कहा ठाकूर, एक दिन में गाउं का मौका मुयाना कर रहा था, तब तुम्हारे आदमी लोगों को डौरा धुमका कर उनकी जोमीन कबजा कर रहे थे, भूक से सारा गाउं त्रोस्त है, और तुम उनकी जोमीने चिन रहे हो, हैवान हम है या तुम, चुपकर, वरना तु तुम सबको यही गोलियों से भून डालूंगा, और देखते ही देखते, ठाकूर ने दो नर्भक्षियों को गोली मार दी, नहीं, नहीं ठाकूर, मत मारो इन्हें, हम ये गाउं आज ही छोड़ देंगे, हमें जाने दो, जाने दो, जाने दू, ना, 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 तुम लोग नहीं रहोगे, इस वीरान जंगल में, क्या कह रहे थे, किसी को मार कर नहीं खाया, ये लोग तो वैसे भी भूग से मर ही जाएंगे, तो क्यो ना, तुम इन्हें मार कर अपनी भूग मिटाओ, नहीं, नहीं ठाकूर साहब, ऐसा मोत कीजिए, हम लोग ये पाप नहीं कर सकत अ-अ-अ-अ, सोचना भी मत, वरना तुम में से कोई जिन्दा नहीं बचेगा, तुम्हें ये काम करना होगा, कल रात गाओं में घुसकर, आतंक फैला दो, लोग गाओं खाली करने पर मजबूर हो जाए, कुछ ऐसा करो, कि हाहाकार मज जाए, इतना कहकर ठाकूर और उसके कुछ भूल गया तुबूढे, ये खोन के प्यासे साय कहां से आए, ये वो नर्भक्षी नहीं है, इन्होंने तो मौत का तांडव मचा दिया है, सूरज ने राम दयाल से बंधूक छीन ली और उसके सर पर तांदी, बोल बूढे, वरना यही तेरी खोपडी उडा अमेद बेटा, तुम्हारी दाधी की हत्या के बाद सारा गाउं सहम गया, लोगोंने घर से निकलना, आपस में मिलना जुलना सब बंध कर दिया, उसके बाद वो डायन बन, लोगों से बदला लेना शुरू किया, घने जंगल में उसने नर्भक्षी लोगों को ढूंड लि ऐसा विभद्स रूप देखकर नर्भक्षी भी सहम गये, उन्होंने भागने की तमाम कोशिश की पर उस डायन के इशारे पर पूरा जंगल चलता है, पेड की जडों ने उन नर्भक्षी लोगों को जकड लिया, उसके बाद उस डायन ने उनकी आँखे निकाल ली, और अ उनर्भक्षियों के शरीर से खून का एक एक कत्रा तक चूस लिया गया, उसके बाद जब वो डायन गुफा से बाहर निकली तब उसके साथ उनर्भक्षी थे जो अब उसके गुलाम हो चुके थे, वो अब पहले से भी ज्यादा हैवान हो गये उस दिन के बाद गाउं के ह आदमियों की लाशे गने जंगलों में पेडों से लटकी मिलने लगी, बड़ी दर्दनाक मौत मारा उन्हें, उनके जिन्दा शरीर से एक एक हिस्सा निकाल लिया गया, उन लाशों की हालत बता रही थी अब समय निकट है, लोग गाउं खाली कर रहे थे, ठाकूर की पतनी अपने बेटे के साथ लंडन जा चुकी थी, अब गाउं में मुठी बर लोग ही बचे थे, ठाकूर सोमेश्वर और चंद आदमी, वो भी चुन-चुन कर मारे गए, कुछ की लाशे आम के बागान में मिली और कुछ की कुए में, अपनी मौत करीब देख, ठाकूर ने भी गाउं से भाग लेना उचित समझा, लेकिन हवेली से जैसे ही बाहर निकला मौत की सायों ने उसे घेर लिया, बड़े दर्दनाक तरीके से उसके जिसम की एक-एक हड़ी तोड़ी गई, पहले उंगलिया, फिर हाथ, फिर टांगे, उसके हाथ पैर खीच कर उसकी जिसम से अलग कर दिये गए, और आंत में उसका सिर, उस डायन ने संत्रे की तरह पिचका कर फोड़ दिया, अब मैं ही बचा था, मैं भाग कर वापस हवेली में आ गया, किसी तरह इस हवेली ने अब तक मेरी जान बचाई है, तब से रोज रात यही सिलसिला शुरू हो गया, जो त अपने हाथ रंग लिये, गुनेगार मैं भी हूँ, मानता हूँ बेटा, मानता हूँ, अब चाहे मेरी जान तुम ले लो, या ये मौत के साए मुझे नोच खाया, परवा नहीं, लेकिन सूरज बेटा, ये दोनों निर्दोश है, इन्हें बचा लो, और ये गाउं छोड़ कर दूर चले जाओ, दोस्तों, कैसा लगा आज की कहानी, यदि आपके पास ऐसी कोई भी आर्टिकल या जानकारी है, जो आप हमारे साथ शेर करना चाहते हैं, कृपिया उसे अपनी फोटो के साथ इमेल करे, हमारा आईडी है भूतपास्ता एट जीमेल डॉट कॉम, आने पर हम उसे आपके नाम और फोटो के साथ यहां पब्लिश करेंगे,